Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए हम लेके आए हैं हमारी Administrative Law सीरीज का एक और वीडियो लेक्चर। और आज हम बड़े ही समरी के फॉर्म में, बड़े ही छोटे पार्ट में हम पढ़ने की कोशिश करेंगे एक बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को, जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ और साथ ही साथ जनरल लॉ में भी बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। अगर आप लिटिगेंट हैं, अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो भी आपके लिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आज का हमारा जो टॉपिक है वो होने जा रहा है सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, यानी कि जो एडवोकेट्स है वो नॉर्मली इसको एड्रेस करते हैं कैट के नाम से, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल। Administrative Law में इसकी इंपॉर्टेंस थोड़ी ज्यादा है क्योंकि Administrative Law डील करता है एग्जीक्यूटिव की उस ब्रांच को जो कि हमारे डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन और हमारी डेमोक्रेसी के एडमिनिस्ट्रेशन को डील करती है। अब एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल स्पेसिफिकली उस पोर्शन को डील करता है जहां पे जब ये एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड कोई मैटर होता है, जिसको हम आमतौर पे रोजमर्रा की भाषा में सर्विस मैटर कहते हैं, तो ये मैटर कहां जाता है सबसे पहले सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, और इसीलिए इस ट्रिब्यूनल का फॉर्मेशन हुआ। तो आज के इस वीडियो लेक्चर को हम शुरू करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ये सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल है क्या और ये काम कैसे करता है। तो जैसा कि हमें पता है कि हम सबसे पहले ब्रेक करने की कोशिश करते हैं टर्म को कि टर्मिनोलॉजी क्या कह रही है, और हमारी टर्मिनोलॉजी यहाँ पे दो है, एक एडमिनिस्ट्रेटिव और एक ट्रिब्यूनल। अगर आपने हमारे पिछले वीडियोस को फॉलो अप नहीं किया है तो हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने बात करी थी type of courts and tribunals की, जिसमें हमने बहुत ब्रीफ में समझाया था कि ट्रिब्यूनल होता क्या है। लेकिन इस वीडियो में भी हम ट्रिब्यूनल को समझने की कोशिश करेंगे। एडमिनिस्ट्रेटिव क्या है? जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज हैं, जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज हैं, जो इस एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के अंडर में काम कर रही हैं, आसान भाषा में समझने की कोशिश करें तो एग्जीक्यूटिव जो है उसके नीचे काम करने वाली जितनी भी बॉडीज हैं वो कौन सी हैं? वो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज हैं। और इनसे रिलेटेड कोई भी मैटर किसी न्यायालय के पास अगर जाता है तो वो क्या करेगा? न्यायालय का बर्डन बढ़ाएगा। अब एक स्पेसिफिक टाइप के मामले किसी एक कोर्ट के पास जा रहे हैं तो कोर्ट के पास और स्टेट गवर्नमेंट के पास ये पावर है कि वो स्पेसिफिक टाइप ऑफ ऑफेंसेस के लिए, वो स्पेसिफिक टाइप ऑफ केसेस के लिए उसको क्या कर सकते हैं, एक नया ट्रिब्यूनल बना सकते हैं कि वो मैटर उस ट्रिब्यूनल में सॉल्व हो और उसकी अपील सीधे फिर कोर्ट में आए ताकि कोर्ट का कार्यभार भी कम हो। तो ट्रिब्यूनल को भी ऐसे ही हम आसान भाषा में समझ सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम नेक्स्ट स्लाइड की तरफ जाके देखेंगे कि सबसे पहले ट्रिब्यूनल का मतलब क्या है। ट्रिब्यूनल को समझ लेना ही सबसे पहले बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहां पे आपको एक चीज मार्क्ड दिख रही होगी, quasi judicial institution. Quasi judicial का मतलब यह होता है कि कोई भी एक ऐसी बॉडी जो कि प्योरली जुडिशियल नहीं है, यानी कि वो हंड्रेड परसेंट जुडिशियल बॉडी की एंटिटी होल्ड नहीं करती है, वो पार्टली जुडिशियल है और पार्टली वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी या some other type of body की फंक्शन को परफॉर्म कर सकती है। एक जुडिशियल बॉडी होने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट क्या है कि जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर हो उस बॉडी का वो कौन हो, एक जुडिशियल मेंबर हो। जो tribunals होते हैं उसमें आमतौर पर ऐसा देखा जाता है कि उसके जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर यानी कि जो उसके जज होते हैं वो एक जुडिशियल ऑफिसर तो होता है, लेकिन उसके साथ साथ उस स्पेसिफिक एरिया के एक्सपर्ट्स को भी रखा जाता है जज बना के, जिसके लिए उसको हम क्वाजी जुडिशियल कहते हैं। इसके साथ ही साथ एक चीज और ज्यादा ऑब्जर्व करने वाली है कि नॉर्मल कोर्ट से थोड़े एक्स्ट्रा फंक्शंस परफॉर्म करते हैं ट्रिब्यूनल। एक्स्ट्रा की जगह हम एक शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं डाइवर्टेड या मल्टी डायमेंशनल। अगर वो एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल है तो एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड काफी फंक्शंस को परफॉर्म करेगी जो कि एक नॉर्मल कोर्ट नहीं कर सकती है। नॉर्मल कोर्ट के पास पावर होगी कि वो एविडेंस और सीआरपीसी के बेस पे चले, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के अपने स्पेशल रूल्स भी हो सकते हैं। तो ट्रिब्यूनल का मतलब हम समझ गए, और उसके साथ साथ इसमें और क्या लिखा हुआ है, it performs a number of functions like adjudicating disputes, determining rights between consenting parties, making an administrative decision, reviewing an existing administrative decision, so forth. ये क्या कह रहा है कि ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव tribunals हैं या इन जनरल जो tribunals हैं, ये एक कोर्ट की तरह जजमेंट तो देते हैं, इसके साथ ही साथ ये और भी कई चीजें कर सकते हैं, जैसे कि दो पार्टीज के बीच में एक मिडिल लाइन उनके बीच ड्रॉ करवाने के लिए उन दोनों को बैठा के उनका आर्बिट्रेशन करवा सकते हैं। स्पेसिफिक वर्ड आर्बिट्रेशन नहीं होगा, उन दोनों के बीच सेटलमेंट करवा सकते हैं। वो कोई एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन पास कर सकते हैं और उसके साथ ही साथ जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन पहले से पास हुआ था उसको नलीफाई कर सकते हैं। इस तरह के फंक्शन भी ट्रिब्यूनल परफॉर्म करते हैं। तो हमें एक ब्रीफ आइडिया लग गया कि ट्रिब्यूनल क्या होता है। कोर्ट्स के जैसा ही बनाई गई क्वाजी जुडिशियल बॉडी जो कि कोर्ट की तरह ही काम करती है, लेकिन उनके फंक्शन जो है स्पेसिफिक होते हैं, डिराइव्ड होते हैं कि वो उसी स्फीयर में काम करेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगली स्लाइड में हम समझने की कोशिश करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल एक्ट। अब जैसा कि हमें पता है कि अगर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल बनी है और वो गवर्न हो रही है हमारी कंट्री में तो उसका एक्ट जरूर होगा। तो उस एक्ट को ढूंढते ढूंढते जब हम पहुंचे तो हमें क्या पता चला, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल एक्ट 1985 नाम का एक एक्ट हमारे पास है। ठीक है, ये एक्ट तो आया, लेकिन कोई भी चीज हमारे इंडिया में, हमारी डेमोक्रेसी में हो रही है तो उसका बेस हमेशा होगा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, क्योंकि वो हमारी सोल ऑफ द डेमोक्रेसी है। तो इसी के बेस पे हमें क्या मिला, आर्टिकल 323 ए। आर्टिकल 323 ए के बेस पे पार्लियामेंट ने एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल एक्ट 1985 को बताया, जो कि किस बारे में बात करता था, जो सारे के सारे मैटर जो फॉल कर रहे थे आर्टिकल 323 के सब क्लॉज 1 में, उससे रिलेटेड उन्होंने एक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल बनाया और एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल एक्ट का फॉर्मेशन हुआ। ठीक है sir, according to this act there must be a central administrative tribunal, यानी इस एक्ट के हिसाब से एक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल होनी चाहिए, जो कि कहां पे होगी, सेंटर पे होगी, और उसके साथ ही साथ स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, जिसको हम कहते हैं सैट, सैट और कैट। आमतौर की भाषा में जब हम कभी स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव tribunals पे जाते हैं तो उसको हम कैट के नाम से ही कहते हैं कि वो सेंट्रल के एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल है, उसकी बेंच पे हम जा रहे हैं और अपनी अपील को दायर कर रहे हैं। तो इस एक्ट के तहत स्टेट लेवल पे भी एडमिनिस्ट्रेटिव tribunals होनी चाहिए और सेंटर लेवल पे भी एडमिनिस्ट्रेटिव tribunals होनी चाहिए। इन tribunals का काम क्या होगा? इन tribunals का काम केवल इतना होगा कि जो सर्विस रिलेटेड मैटर्स हैं, जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेटेड मैटर्स हैं, ये सारे मैटर्स पहले इन tribunals के पास आए और सबसे पहले इनका जो डिस्प्यूट रिजॉल्यूशन है वो यहां पे हो। जब इन लोगों के डिस्प्यूट को रिलीफ मिल जाएगा तो अगर इनको अपील करनी है तो ये सीधे हाई कोर्ट में जाएं, और अगर इनको अपील नहीं करनी है तो जो भी मैटर है वो ट्रिब्यूनल में खत्म हो जाए। इसके कुछ फायदे और कुछ नुकसान है जो कि हम आगे पढ़ेंगे। तो पहले हमें यह समझ में आ गया कि एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल एक्ट 1985 से इन tribunals की स्थापना हुई। ठीक है सर, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? ऑब्जेक्टिव्स हम बहुत सारे लिख सकते हैं, जैसा कि आमतौर पे बच्चे अपनी एग्जाम शीट में पेपर बढ़ाने के लिए लिखते हैं, लेकिन हम केवल दो मेजर ऑब्जेक्टिव्स के बारे में बात करेंगे जो कि एक्चुअल में इंपॉर्टेंस रखते हैं। वो ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? To relieve congestion in courts. इसका मतलब कोर्ट में जो बिना मतलब की भीड़ भाड़ है, कोर्ट के ऊपर जो अननेसेसरी बर्डन है, अगर जितना हो सके कोर्ट के भार को हम कम करेंगे तो क्या होगा, इफेक्टिव जजमेंट मेकिंग हो पाएगी, इफेक्टिव जस्टिस प्रोवाइड किया जा पाएगा। तो जितना ज्यादा कोर्ट के कंधों से भार हम कम करते जाएंगे उतना ज्यादा इफेक्टिव जस्टिस प्रोवाइड होगा। और इसी के बेस पे कोर्ट के कंजेशन को कम करने के लिए भी एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल की स्थापना हुई। और दूसरा क्या था, स्पीडी डिस्पोजल। अब आप मान के चलिए आप किसी कोर्ट में अगर आपका मामला गया, उसी कोर्ट में एक मर्डर का भी केस चल रहा है, उसी कोर्ट में कोई दूसरा भी केस चल रहा है, कोई तीसरा भी केस चल रहा है, तो जरूरी नहीं है कि आपके केस को फर्स्ट प्रायोरिटी दी जाए। हो सकता है आपको तारीख पे तारीख पे तारीख मिलती चली जाए, लेकिन अगर आप एक स्पेसिफिक ट्रिब्यूनल पे गए हैं जहां पे आप ही के रिलेटेड सारे केसेस को देखा जाता है, तो केसेस के नंबर भी कम होंगे, आपको हियरिंग का मौका भी ज्यादा मिलेगा और आपकी फ्रीक्वेंट हियरिंग होगी, क्योंकि आपका जो टॉपिक है वही जज का भी टॉपिक है, दोनों सेम पॉइंट ऑफ व्यू और सेम कंसर्न के लिए उस ट्रिब्यूनल में या उस प्रमाइसिस में बैठे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करते हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स किसकी, यहां पे हम लिख देते हैं सीएटी। सीएटी मतलब सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल की कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। सबसे पहला क्या है, स्पेशलाइजेशन। स्पेशलाइजेशन मैंने यहां पे क्यों लिखा है? स्पेशलाइजेशन का मतलब यह है एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल की स्थापना अब चूंकि अलग से की गई है तो वहां पे केवल उन्हीं लोगों को बैठाया जाएगा जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज उस जगह का एक्सपीरियंस लेके आते हैं और उस जगह पे स्पेशलाइज है, यानी कि उनका बहुत वास्ट एक्सपीरियंस है उन मैटर्स को सॉल्व करने का जो कि एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है। तो इसलिए उनकी जस्टिस मेकिंग बहुत ज्यादा इफेक्टिव होगी और बहुत ही ज्यादा एफिशिएंट होगी। हो सकता है वो बहुत तेजी से हियरिंग कर पाए और बहुत अच्छे जजमेंट्स को दे पाए जिसको अपील में जाने की जरूरत ही ना पड़े। उसके साथ ही साथ फ्लेक्सिबिलिटी की बात है। फ्लेक्सिबिलिटी कहां से आई? फ्लेक्सिबिलिटी इसलिए आई क्योंकि दो एक्सपर्ट मेंबर जो कि सेम फील्ड के बिलोंग करते हैं, यानी कि जो कंसर्निंग पार्टी है जिसके साथ कुछ गलत हुआ है, जो ट्रिब्यूनल पे पहुंची है, वो भी एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी को बिलोंग करता है या एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड से, और जो जो पार्टी उसको सुन रही है वो भी कौन है, एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड को बिलोंग करता है। अब दोनों के बीच किसी किस्म का गैप नहीं है, वो अपनी बात जो समझा रहा है वो सामने वाला समझ रहा है और सामने वाला जो समझा रहा है वो भी समझ रहा है। तो दोनों को कभी किसी मिडिल पॉइंट पर लाने की जरूरत पड़े या कोई रिलीफ देने की जरूरत पड़े तो फ्लेक्सिबिलिटी दोनों की तरफ से काफी ज्यादा मेंटेन रहेगी, क्योंकि दोनों उस टॉपिक को बहुत अच्छी तरह समझते हैं। एक्सेसिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी क्यों? अगर एक नॉर्मल कोर्ट का ये मामला होता तो आप कोर्ट में केस को फाइल करते, आपको जो भी तारीख मिलती है और उसके बाद आपको तारीख पे शायद तारीखें मिलती चली जाती, क्योंकि पेंडेंसी ऑफ केसेस बहुत ज्यादा है। और इसी में आपको बताना चाहूंगा NJDG, national judicial data grid पे आप जाके देख सकते हैं कि कोर्ट की पेंडेंसीज कितनी ज्यादा है। तो उस बेस पे एक्सेसिबिलिटी जरा कमजोर हो जाती है। लेकिन अगर आपको पता है कि मेरे को रिलीफ चाहिए एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन में और मुझे ये बात पता है कि मुझे एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल जाके रिलीफ मिल जाएगा, तो आपको एग्जैक्टली पता है कि आपको कोर्ट नहीं जाके कहां जाना है और वहां जाके क्योंकि केसेस का नंबर कम है तो इफेक्टिव जस्टिस प्रोवाइड किया जाएगा। स्पीड, स्पीड का मतलब भी वही है सर कि आपको बहुत तेजी से न्याय मिल सकता है क्योंकि स्पेशलाइज्ड ब्रांच है।
और एडजुकेटरी एंड एडवाइजरी फंक्शंस। उसके साथ ही साथ एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड जितने भी जस्टिस रिलेटेड इश्यूज होंगे या जितने भी कंसर्न्स होगा बाकी कोर्ट्स का या साइडलाइन कोर्ट्स का या लोअर कोर्ट्स का, तो वो उनके ऊपर एक एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन भी चलाता है। इसका मतलब यह है कि उन ट्रिब्यूनल से एडवाइस ली जा सकती है कि सर इस स्पेसिफिक मैटर में हम क्या करें, या मान के चलिए कि कोई सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी है, सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई सब्सिडरी बॉडी है, उसको कोई एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन लेना है जिसमें उसको बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है, तो वैसे केस में क्या करेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के पास जाएगा और उनसे उनकी मदद मांगेगा कि सर आप मुझे गाइड कर दीजिए। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के बारे में कुछ चीजें और हमें जान लेनी चाहिए। उसका जो जुरिस्डिक्शन है वो किस चीज का है, सर्विस मैटर का, यानी कि वो केवल सर्विस मैटर्स को ही डील करती है, जिसको हम आमतौर की भाषा पे सर्विस मैटर कहते हैं। अगर रियल लाइफ में देखा जाए तो एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स, यानी कि जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी इंप्लॉयज हैं, पब्लिक ऑफिशियल्स हैं, पब्लिक सर्वेंट्स हैं, पब्लिक की जो सर्विस, जितनी भी पब्लिक एजेंसीज हैं उनके जो एम्प्लॉयज हैं वो सब के सब कहां पे रिलीफ लेते हैं जाके, सीएटी में, यानी कि सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल में। ठीक है सर, क्या लिखा हुआ है, pertaining to the central government employees और of any union territory, local और other government under the control of the government of India और of a corporation owned और controlled by the central government, यानी गवर्नमेंट के कंट्रोल में आने वाली हर चीज का एम्प्लॉय, हर एक डिसीजन जो है वो सीएटी में चला जा सकता है, यानी सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल में जाएगा। उसके साथ ही साथ the CAT was set up at first November 1985, first नवंबर यानी कि 1/11/1985 को पहली बार कैट का सेटअप हुआ था, उसकी स्थापना करी गई थी। उसकी बेंचेस कितनी है, 17 रेगुलर बेंचेस हैं, जिसमें से 15 कहां ऑपरेट करती हैं, जो उनके रिस्पेक्टिव स्टेट के प्रिंसिपल हाई कोर्ट की बेंचेस हैं वहीं पे ऑपरेट करती हैं, और दो अलग बेंचेस कहां पे लगती हैं, दो लगती हैं जयपुर और लखनऊ में। यानी कि टोटल बेंचेस हमें पता होनी चाहिए 17 रेगुलर बेंचेस। रेगुलर बेंचेस का मतलब है जो कि कंटिन्यूअस पीरियड में सर्व करती है, बाकी के जो बेंचेस हैं वो टेम्पररी बेसिस पे भी लगाई जा सकती है। अगला पॉइंट एक बार पढ़ते हैं, these benches also hold circuit sittings and other seats of the high court, यानी कि ये बेंचेस अदर हाई कोर्ट्स पे भी अपनी सिटिंग्स को बैठाती हैं, अगली सिटिंग्स को भी करती हैं। आगे के पॉइंट को देखते हैं और क्या लिखा हुआ है, the tribunal consist of chairman and vice chairman and members. इसका मतलब क्या है कि जो भी ट्रिब्यूनल होगा, जो भी फॉर्मेशन होगा, जो भी डाइस होगी, उस पर कौन होता है, एक चेयरमैन होता है, एक वाइस चेयरमैन होता है, वाइस चेयरमैन हो सकते हैं और मेंबर होते हैं। तो अगर मैं आपको प्रैक्टिकल सेंस में बताऊं कि ये जो ट्रिब्यूनल बैठती है इसका एक्चुअल में कैसा रहता है, तो उसमें एक जुडिशियल मेंबर बैठते हैं और एक एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के मेंबर बैठते हैं, यानी कि एक ऐसा पर्सन जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर हो सकता है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है एक केस का जिसमें जो जज थे उसमें से एक जज जो थे वो जुडिशियल मेंबर ही थे, यानी कि वो ओरिजिनली जज थे, और एक मेंबर जो थे वो कोई रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर थे, यानी एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड मामला है तो आईएएस ऑफिसर को बैठाया और एक जज को बैठाया, इसलिए वो क्या हो गया, क्वासी जुडिशियल बॉडी हो गया। ठीक है, the members are drawn both from judicial as well as administrative stream, जैसा मैंने आपको बताया।
जुडिशियल और एडमिनिस्ट्रेशन दोनों, जुडिशियल मेंबर कौन हो गया, कोई जज हो गया, और एडमिनिस्ट्रेटिव कौन हो गया, कोई आईएएस हो गया, या और कौन हो सकता है, कोई आईआरएस हो सकता है, या इस तरह के लोग जो एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड वर्क को कर रहे थे। ठीक है, the appeals against the orders of administrative tribunal shall lie before the divisional bench of the concerned high court, यानी कि जो भी सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल में आपको जजमेंट मिला है, अगर आप उसके खिलाफ जाना चाहते हैं, उसकी अपील करना चाहते हैं, तो आप कहां पे जाएंगे? सीधे सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएंगे, आप अपने हाई कोर्ट की डिविजनल बेंच, हाई कोर्ट की डिविजनल बेंच का मतलब क्या है, मिनिमम जिसमें दो जजेस हों, वैसी बेंच पे जाके अपील लाई करेगी और आपको वहां से रिलीफ मिल जाएगा। ठीक है, तो ये था हमारे पास आज सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल में पढ़ने के लिए। अब जाने से पहले मैं आपको दिखा के चला जाता हूं, काफी बच्चे ऐसा बोलेंगे हमने कभी इस बारे में सुना ही नहीं कि सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल क्या है, तो वहां आप फोटो देख सकते हैं केरला की एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल और central administrative tribunal of Jammu, यानी जम्मू की बेंच की जो एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल है, इन दोनों की फोटो आपको पीछे लिखी दिख रही है। अब इसमें जाने से पहले मैं आपको कुछ चीजें बता देना चाहता हूं, समाप्त कर देना चाहता हूं आपके लिए कि कैट में आपके पास समझने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा नहीं है। अगर आपको ट्रिब्यूनल का मतलब पता है तो आप सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल का मतलब भी समझ जाएंगे। अगर आपको कुछ समझने की जरूरत है तो वो ये है कि सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल एक्सक्लूसिवली डील करती है एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स से। उसमें दो जज बैठते हैं, एक जुडिशियल मेंबर होते हैं, एक एडमिनिस्ट्रेशन के मेंबर होते हैं, और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है ताकि वो कोर्ट के कार्यभार को कम करे। और ये कौन से एक्ट से आया है, 1985 के एक्ट से ये आया है, और कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल कौन सा है वो भी आपके लिए जानना जरूरी है। तो ये था हमारा आज का वीडियो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के ऊपर। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट रह गया तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। इसके साथ ही साथ अब मैं आपसे मिलूंगा कल एक और नए वीडियो के साथ जिसमें हम Administrative Law के एक और डायमेंशन को कवर करेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।